Xtreme 200 आ रही है हीरो मोटोकॉर्प की यह नई बाइक। हीरो मोटोकॉर्प अपनी नई Xtreme 200 बाइक को आए ऑफिशियली लॉन्च करने वाली है। इसे 24 मई को भारत में लॉन्च कर दिया जाएगा। आइए लॉन्च से पहले आपको बताते हैं इस नई बाइक से जुड़े ज़रूरी डिटेल्स के बारे में। इसे आई ऑटो एक्सपो 2018 में पहली बार शोकेस किया गया था। यह हीरो एक्सट्रीम 200 इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। इन पांच चीज़ों का रखा गया है खास ख्याल। हीरो के मुताबिक इस बाइक को बनाते वक्त पांच चीज़ों का खास ख्याल रखा गया है। ये हैं परफॉर्मेंस, ब्रेकिंग, साउंड, एर्गोनॉमिक और हैंडलिंग स्टेबिलिटी। 112 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ सकती है। हीरो का दावा है कि यह नई बाइक 112 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ सकती है। शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड पकड़ने में इस हीरो बाइक को महज चार दशमलव छह सेकंड्स लगेंगे, ऐसा हीरो का दावा है। इस नई मोटरसाइकिल में हीरो मोटोकॉर्प 200 सीसी सिंगल सिलेंडर वाला कार्ब्यूरेटेड इंजन देगी। यह इंजन 8500 आरपीएम पर 18.1 बीएचपी का पावर और 6500 आरपीएम पर 17.1 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। Xtreme 200R बाइक में बैलेंसर शिफ्ट हीरो मोटोकॉर्प Xtreme 200R बाइक में बैलेंसर शिफ्ट देगी, जो कि इसमें झटकों को कम करने में मदद करेगा। Hero Xtreme 200R में एलईडी पोजिशनिंग लैंप्स और एक एलईडी टेल लैम्प भी होगी। इसमें सैंतीस एम एम टेलीस्कोपिक फ्रंट फोर्क और आठ स्टेप एडजस्टेबल मोनोशॉक दिया जाएगा। ब्रेकिंग के लिए इसमें आगे दो सौ छिहत्तर मिलीमीटर और पीछे 220 मिलीमीटर डिस्क ब्रेक दिए जाएंगे। हीरो इसमें सिंगल चैनल ABS का भी आई ऑप्शन देगी। रेडियल टायर्स वाली पहली हीरो मोटरसाइकिल 2018 hero Xtreme 200 और पहली ऐसी हीरो मोटरसाइकिल होगी जिसमें रेडियल टायर्स दिए जाएंगे। बाइक की कीमत का खुलासा लॉन्चिंग के बाद ही होगा। लॉन्च होने के बाद यह पांच रंगों में अवेलेबल होगी। इसका मुकाबला भारत में बजाज पल्सर एन एस दो सौ और TVS Apache R T R दो सौ चार वी बाइक से होगा। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।